हैरी बवेजा ने साल 1991 में मूवी त्रीनेतर से एज डिरेक्टर बॉलीवूड में अपने फिल्मी कैरियर की शुरुवात की इस मूवी के लीट काच में मिथुन चक्रवर्ती, शिलपाशी रोडकर, दीपा साही, गुलशन गरोवर, अमरीश पुरी और धर्मेंदर शामिल थे ये एक एक्शन मूवी थी इस मूवी का वजट दो क्रोड पैंतिस लाग था अपने इंडिया में इस मूवी ने तीन क्रोड पच्पन लाख रुपए कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने चार क्रोड चालिस लाख रुपए कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स आफिस में हिट रही साल 1994 में एज ए डिरेक्टर इनकी अगली मूवी आई दिल वाले इस मूवी के लेट कास्ट में अजे देवगन, सुनिल शेटी, रवीना टंडन, परेश रावल और गुलशन गुरोवर शामिल थे ये एक एक्शन रोमेंटिक ड्रामा मूवी थी इस मूवी का बजट दो क्रोड था अपने इंडिया में इस मूवी ने साथ क्रोड कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने बारा क्रोड कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में सुबर हिट रही साल 1994 में ही एज ए डिरेक्टर इनकी मूवी आई इंतिहान इस मूवी के लिट कास्ट में सैफ अली खान, रवीना टंडन, सनी द्योल, दलीप ताहिल और गुलशन गुरोवर शामिल थे ये एक एक्शन रोमेंटिक ड्रामा मूवी थी इस मूवी का बजट 2 क्रोड 50 लाग था अपने इंडिया में इस मूवी ने 3 क्रोड 82 लाग रुपए कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 5 क्रोड 41 लाग रुपए कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में बिलो एवरेज रही साल 1996 में एज एड डिरेक्टर इनकी मूवी आई दिल जले इस मूवी के लिट कास्ट में अजे देवगन, सोनाली बेंदरे, मधू, अमरीश पुरी, शक्ती कपूर और परमीत सेटी शामिल थे ये एक एक्शन रोमेंटिक ड्रामा मूवी थी इस मूवी का बजट 5 करोड 55 लाग था अपने इंडिया में इस मूवी ने 9 करोड कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 15 करोड 85 लाग रुपे कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में सेमी हिट रही साल 2000 में एज डिरेक्टर इनकी अगली मूवी आई दिवाने इस मूवी के लिट कास्ट में अजेद देवगन, उर्मिला मांदोटकर, महिमाद चोधरी, परेश रावल, कुल्शन गरोवर और शिवाजी सातम शामिल थे ये एक एक्शन रोमेंटिक मूवी थी इस मूवी का बजट आठ क्रोड पचास लाग था अपने इंडिया में इस मूवी ने साथ क्रोड कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने बारा क्रोड कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में फ्लॉप रही साल 2001 में as a director इनकी अगली मूवी आई मुझे मेरी बीबी से बचाओ इस मूवी के लीट कास्ट में रेखा, नसीरुदिन शाह, अरशद वारसी, सुमन रंगनात और मुकुल देव शामिल थे ये एक कोमेडी मूजिकल फैमली मूवी थी इस मूवी का बजट चार करोड था अपने इंडिया में इस मूवी में 37 लाक रुपए कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 73 लाक रुपए कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में डिजास्टर रही साल 2002 में as a director इनकी अगली मूवी आई कर्ज दा बड़न ओफ टुथ इस मूवी के लीट कास्ट में सनी द्योल, सुनिल शेटी, शिलपा शेटी, आशुतोश राणा और जानी लिवर शामिल थे ये एक एक्चन क्राइम ग्रामा मूवी थी इस मूवी का बजट 11 क्रोड था अपने इंडिया में इस मूवी ने 9 क्रोड कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 16 क्रोड कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिक में फ्लॉप रही साल 2003 में as a director इनकी अगली मूवी आई कयामत इस मूवी के लिट कास्ट में आजेद देवगन, सुनिल शेटी, संजे कपूर, अरबाज खान, ईशा कोपिकर, विया सैन, मेहा धूपिया और आशिस चोधरी शामिल थे ये एक action romantic drama मूवी थी इस मूवी का बजट 16 क्रोड था अपने इंडिया में इस मूवी ने 17 क्रोड कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 28 क्रोड कमाए collection के हिसाब से ये movie box office में average रही साल 2005 में as a director इनकी अगली मूवी आई मैं ऐसा ही हूँ इस मूवी के lead cast में अजेद देवगन, शुश्मिता सैन, ईशाद देओल और अनुपम खेशा मिल थे ये एक drama family musical मूवी थी इस मूवी का बजट 7 क्रोड 50 लाग था अपने इंडिया में इस मूवी ने 2 क्रोड 86 लाग रुपय कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 5 क्रोड कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये movie box office में disaster रही साल 2005 में as a producer इनकी अगली movie आई करम इस मूवी के director थे संजे F. गुपता इस मूवी के lead cast में जान अब्राहम, प्रियंका चोपडा, शाइनी अहूजा, अंजन शिर्वास्तव और विक्रम जीद कमर पाल शामिल थे ये एक action crime drama movie थी इस मूवी का बजट 6 क्रोड था अपने इंडिया में इस मूवी ने 5 क्रोड कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 8 क्रोड कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स आफिस में फ्लॉप रही साल 2006 में as a director इनकी अगली मूवी आई तीसरी आंक इस मूवी के लिट कास्ट में सनी द्योल, अमीशा पटेल, नेहा धूपिया, आरती छाबारिया, मुकेश रिशी और मुरली शर्मा शामिल थे ये एक एक्शन क्राइम थ्रिलर मूवी थी इस मूवी का बजट 12 क्रोड 50 लाग था अपने इंडिया में इस मूवी ने 4 क्रोड कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 6 क्रोड 60 लाग रुपए कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स आफिस में डिजास्टर रही साल 2007 में as a producer इनकी अगली मूवी आई स्पीड इस मूवी के डिरेक्टर थे विक्रम भट इस मूवी के लीड कास्ट में जायत खान, संजे सूरी, उर्मिला मांदोटकर, आफताप शिप दसानी, आशीष चोधरी और तनुश्री दत्ता शामिल थे ये एक एक्चन क्राइम ठ्रिलर मूवी थी, इस मूवी का बजट 9 क्रोड था, अपने इंडिया में इस मूवी ने 1 क्रोड 13 लाख रुपए कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 1 क्रोड 58 लाख रुपए कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में डिजास्टर रही साल 2008 में एज़े डिरेक्टर इनकी अगली मूवी आई लाव स्टोरी 2050 इस मूवी के लीड कास्ट में प्रियंका चोपडा, हर्मन बवेजा, बॉमन इरानी और अर्चना पूरन सिंख्षा मिल थे ये एक एक्शन एडवेंचर ड्रामा मूवी थी इस मूवी का बजट 40 क्रोड था अपने इंडिया में इस मूवी ने 11 क्रोड कमाए और पुरित दुनिया भर में इस मूवी ने 18 क्रोड कमाए कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में डिजास्टर रही साल 2014 में एज़े डिरेक्टर इनकी अगली मूवी आई चार शैजा दे ये मूवी एनिमेटेट और हिस्टोरिकल मूवी थी इस मूवी में ओमपुरी और हर्मन बवेजा की वाइस को यूज किया गया था कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी बॉक्स ओफिस में हिट रही साल 2016 में एज़े डिरेक्टर इनकी अगली मूवी आई चार शैजा दे पार्ट टू राइज ओफ बंदा सिंग बहादूर ये मूवी भी एक एनिमेटेड मूवी थी इस मूवी में ओमपुरी हर्मन बवेजा और पवन कालरा की वाइस को यूज किया गया था ये मूवी कलेक्शन के हिसाब से हिट रही इस तरह मैंने आपको हैरी बवेजा की एज डिरेक्टर और परडूसर उनकी सभी मूवी के बारे में बता दिया हैरी बवेजा की कौन सी मूवी आपकी फेवरेट मूवी है कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद